Hello and welcome to my channel Swati's World and lifestyle and मैं हूं स्वाति। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ नवरात्रि सीरीज़ का day 2 makeup look share कर रही हूं। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। मैंने पहला जो डे वन का makeup tutorial था वो आप लोगों के साथ शेयर किया था, सिर्फ चार चीज़ों के साथ मेकअप कैसे किया जाए, वो अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी तरह की नौ वीडियोस मेरे चैनल पर बैक टू बैक आने वाली हैं, तो स्टे ट्यून विद मी। और वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ, आज है डे सेकंड जिसका कलर है रेड। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि आप रेड कलर की साड़ी के साथ किस तरह का makeup look क्रिएट कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही सोबर सा मिनिमल सा makeup look मैंने क्रिएट किया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। लिपस्टिक के बारे में भी मैं बताऊँगी कि रेड साड़ी के साथ किस तरह की जो लिपस्टिक है वो हम लगाएं। फ्रेंड्स, बहुत कन्फ्यूज़न हो जाता है कि रेड साड़ी के साथ हम कौन सी लिपस्टिक लगाएं, कैसा आई शेडो लगाएं, किस तरह का makeup look क्रिएट करें। तो फ्रेंड्स, आज मैं रेड साड़ी के साथ लेकर आई हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स रेड साड़ी जो होता है वो अपने आप में ही एक बहुत ही ब्राइट कलर होता है। तो फ्रेंड्स, वो हमारी स्किन पर भी, हमारे फेस पर भी रिफ्लेक्ट करता है। तो उसको ध्यान में रखते हुए मैंने ये makeup look क्रिएट किया है। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर भी मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स देती रहूँगी, तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहिए मेरे साथ। और फ्रेंड्स, वीडियो में जो हेयर स्टाइल है ये भी मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो नौ दिन makeup look के साथ आपको हेयर स्टाइल भी देखने के लिए ज़रूर मिलेगा। I hope आप लोगों के लिए वीडियो यूज़फुल रहेगा। अगर आप लोग कंफ्यूज रहते हैं कौन से दिन किस तरह का मेकअप करें, तो ये मेकअप सीरीज़ मेरी आप ज़रूर वॉच कर सकते हैं। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। मैं fashion, makeup, hair style, lifestyle, sari styling tips से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करती रहती हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
तो फ्रेंड्स, जल्दी से हम अपना स्किन केयर कंप्लीट कर लेते हैं। मैंने अपना स्किन केयर कंप्लीट कर लिया है। मैंने यहाँ पर मालियो का फेस प्राइमर लिया है। तो फ्रेंड्स, फेस प्राइमर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, आपको अपना मे मेकअप को लॉन्ग लास्ट करना होता है। उसके बाद हम फाउंडेशन ले लेंगे, फाउंडेशन को भी डॉट डॉट करके अप्लाई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप ब्रश से लगाएं या फिंगर से लगाएं, आप पहले डॉट डॉट करके इसको अप्लाई कर लें पूरे फेस पर, नेक पर और ईयर्स पर, और उसके बाद ही आप किसी भी ब्यूटी ब्लेंडर से या ब्रश से इसको ब्लेंड कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स, कल मैंने बहुत ही अच्छी ट्रिक बताई थी आपको कि फिंगर से आप फाउंडेशन किस तरह से ब्लेंड कर सकती हैं बिना मेकअप के, ब्रश के और किसी भी मेकअप टूल के बिना आप कैसे makeup look क्रिएट कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स, वो वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है, नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो कंसीलर है वो अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपके ज़्यादा पिगमेंटेशन है तो आप कलर करेक्टर भी इस्तेमाल कर सकती हैं, बट मैंने यहाँ पर सिर्फ कंसीलर ही इस्तेमाल किया है और इसको मैंने अच्छी तरीके से ब्लेंडिंग ब्रश से ब्लेंड कर लिया है। बट थोड़ा सा मुझे लग रहा था तो मैंने थोड़ा इसको फिंगर से भी डेप डेप मोशन में सेट कर लिया है इस तरह से। उसके बाद मैं यहाँ पर कॉन्टोरिंग है वो भी कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा नहीं कर रही, बस मैं गालों की कॉन्टोरिंग कर रही हूँ इस तरह से। और अच्छी तरीके से आप इसको ब्लेंड कर लीजिए ब्लेंडिंग ब्रश से या ब्यूटी ब्लेंडर से। फिंगर से भी कर सकते हैं क्योंकि कॉन्टोर है, क्रीमी प्रोडक्ट है, तो आप फिंगर की हेल्प से भी इसको ऊपर की तरफ ब्लेंड कीजिए। अब मैंने यहाँ पर रेड एंड पिंक मिक्स का एक ब्लशर ले लिया है कलर स्क्रीन का। तो यहाँ पर एक हैक बताना चाहती हूँ आपका, अगर आपका राउंड फेस है तो यहाँ से बिल्कुल भी ब्लशर अप्लाई मत कीजिए। फ्रेंड्स, आपको आंखों के नीचे से होते हुए जो हेयर लाइन है वहाँ तक अपने ब्रश को ले जाना है, बिल्कुल उठाते हुए आपको अपलिफ्ट करना है अपने जो चीक्स बोन है वहाँ से ले जाते हुए अपनी हेयर लाइन पे। तो फ्रेंड्स, आपका जो फेस है वो अपलिफ्ट लगेगा, बिल्कुल भी डल नहीं लगेगा। उसके बाद मैंने ब्लू हेवन का कॉम्पैक्ट लिया है, उससे मैं अपने फाउंडेशन को और अपने कंसीलर को सेट कर लूँगी। फ्रेंड्स, अक्सर क्या होता है कि हम जब मेकअप करते हैं तो अपने फेस को ही ध्यान में रखते हैं, हम अपने जो नेक पार्ट है और ईयर्स है उसको हम बिल्कुल भूल जाते हैं। फ्रेंड्स, भूलना नहीं है आपको, फेस के साथ अपने ईयर्स को भी कवर करना है, अपनी नेक को भी कवर करना है। और फ्रेंड्स, जो फेस पाउडर है वो मैं आप देख सकते हैं किस तरह से लगा रही हूँ। जहाँ से मैंने कॉन्टूरिंग की थी उसके बिल्कुल नीचे की लाइन से मैंने अप्लाई किया है और आंखों के नीचे मैंने इसको लगाया है। जो मैंने ब्लशर अप्लाई किया था और जो मैंने कॉन्टूरिंग की थी वो उस जगह पर मैंने बिल्कुल भी जो कॉम्पैक्ट है वो नहीं लगाया है। और आंखों को भी मैं अच्छी तरीके से कॉम्पैक्ट से सेट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, आई शेडो के लिए मैंने मेकअप रेवोल्यूशन की ये पैलेट ली है और इसमें से मैंने ये वाला कलर पिक किया है, ब्राउन कलर पिक किया है और इसको मैं अपनी क्रीज लाइन के ऊपर से ब्लेंड करूँगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने क्रीज लाइन की भी ऊपर से इसको ब्लेंड करना शुरू किया है। तो फ्रेंड्स, जब तक ब्लेंडिंग करेंगे जब तक कि हमें पे ऑफ कलर ना मिल जाए, हमारा जो डिज़ायर्ड कलर है वो ना जाए। उसके बाद हमें आउटर वी को बनाते हुए कलर को इस तरह से ब्लेंड करना है, जैसा आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब ये हमारा एरिया खाली है तो यहाँ पर हम ये शिमरी कलर लेंगे। यहाँ पर मैंने गोल्डन शेड लिया है और जितना भी हमारा जो आईलिड था वहाँ पे हम इसको पूरा फिल कर देंगे इस तरह से। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लगा है। लाइनर के लिए मैंने ये सेवन सीज़ का गोल्डन लाइनर है ये अप्लाई किया है। तो फ्रेंड्स, आज मैं थोड़ा सा डिफरेंट लुक क्रिएट करना के लिए सोच रही थी, तो मैंने ब्लैक की जगह मैंने ये गोल्डन जो लाइनर है ये चूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये लुक मुझ पर कैसा लगा। उसके बाद मैंने आगे की तरफ थोड़े से जो कॉर्नर है वो निकाल दिया है, थोड़ा सा मैंने विंग निकाल दिया है। उसके बाद मैंने जो सेम ब्रश था वही मैंने लेकर जो नीचे की लोअर लैश लाइन है वहाँ पर इसको अच्छी अच्छी तरीके से ब्लेंड करूँगी इस तरह से, दोनों आइज़ पर कर लूँगी। और उसके बाद मैं लगाऊँगी यहाँ पर काजल। तो फ्रेंड्स, काजल मैंने आपसे कल बोला था कि मेरा जो काजल है वो मोटा अच्छा नहीं लगता, बट आज मैं यहाँ पर ट्राई कर रही हूँ। But believe me friends, makeup के साथ ये मुझे पसंद आया। बट आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मोटा काजल मेरे ऊपर कैसा लगता है। उसके बाद मैंने मार्स का मस्कारा लिया है, जिसके बिना जो मेरा मेकअप है वो बिल्कुल भी कंप्लीट नहीं होता। तो फ्रेंड्स, इसे लगाने के बाद आपको बिल्कुल भी फेक आईलैशेस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिलीव मी। उसके बाद हम चलते हैं हिलेरी रोडा के आईब्रो पैलेट की तरफ। तो यहाँ पर तीन शेड हैं, तो यहाँ पे मैं डार्कर शेड ले रही हूँ और डार्कर शेड को मैं बिल्कुल जो बाहर की आईब्रो है यानी कि आउटर आईब्रोज़ पर मैं अप्लाई कर रही हूँ, इस तरह से आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन शेड दिए गए हैं, तो जो डार्क है वो सबसे आपको लास्ट में लगाना है और जो लाइट है उसको आपको स्टार्टिंग करनी है यहाँ से, जैसा कि आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, जो बीच का कलर है उसको आपको बिल्कुल बीच के हिस्से में लगाना है। तो ये तीन शेड जो दिए गए हैं वो इसीलिए दिए गए हैं कि आपको बिल्कुल जो आईब्रोज़ हैं बिल्कुल नेचुरल मिले। तो ये पैलेट मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। अगर आप चाहते हैं तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं, अंडर टू हंड्रेड में आपको मिल जाएगी। उसके बाद स्पूली भी यहाँ पर मिल जाती है, हमें कॉम कर लेंगे। और अब आती है हमारी साड़ी की बारी कि साड़ी हम ये रेड पहनते हैं और ब्लाउज भी हम रेड पहनते हैं, तो लिपस्टिक कैसी लगाएं। अगर हम रेड लगाते हैं तो थोड़ी सी वो आ, बहुत ज़्यादा मिली जुली सी हो जाएगी। अगर हम गोल्डन कलर का लगाते हैं तो हमें रेड लगानी चाहिए डेफिनेटली। बट अब मैं यहाँ पर ये दो शेड की लिपस्टिक है इनको मर्ज करूँगी, क्योंकि मैंने यहाँ पर रेड ब्लाउज़ है वो पहना है। तो फ्रेंड्स, इसको हम थोड़ा सा काम डाउन करेंगे। मैंने यहाँ पर एक लिप पर रेड कलर की लिपस्टिक लगा ली है और दूसरे लिप पर मैंने ये ब्लू हेवन की न्यूड काइंड ऑफ शेड है, प्लम शेड, वो लिया है। तो फ्रेंड्स, इसको हम जल्दी से अप्लाई कर लेंगे क्योंकि ये मैट लिपस्टिक है और बहुत जल्दी सूख जाती हैं। इसको हम जल्दी से मर्ज कर लेंगे। तो अब भी मुझे डार्क शेड ही मिला है जो कि मुझे अभी पसंद नहीं आया। उसके बाद मैं इसको टिश्यू पेपर से निकाल दूंगी, जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होगा वो निकल जाएगा। अब उसके बाद मैं जल्दी से ये जो न्यूड शेड है इसको अप्लाई कर लूँगी दोबारा से। तो फ्रेंड्स, हमारा जो टोन है वो डाउन हो गया है थोड़ा सा। जो एकदम से ब्राइट रेड कलर था वो हमें यहाँ पर नहीं चाहिए और ना ही हमें वो मिला। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मैट लिपस्टिक लगाकर अपने जो शेड है उसको काम डाउन कर दिया है। उसके बाद हम हेयर स्टाइल की तरफ चलते हैं, जिसके बिना हमारा जो लुक है वो इनकम्प्लीट है। तो मैंने आगे के जो बाल हैं उसको थोड़ा सा, जैसा आप देख सकते हैं, राउंड करके निकाल दिए हैं बिल्कुल। और जो पीछे के बाल हैं, आधे बालों को मैं थोड़ा सा ट्विस्ट करके यहाँ पे पिन से पिन अप कर दूंगी इस तरह से। अब आगे के बालों का हम सेंटर पार्टीशन करेंगे इस तरह से। अब थोड़े से बालों को छोड़ते हुए हम अपने बालों की पतली पतली सी दो चोटियाँ बना लेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स, आगे की ये जो हैं दो फ्लिक आप छोड़ देंगे और आप थ्री ब्रेड की जो चोटी है वो बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, जल्दी से हम बना लेते हैं। तो अब हमने दोनों चोटी बना ली है और इसको हम पीछे जहाँ पर हमने पिन लगाई थी वहाँ पर इसको सेट कर देंगे। और उसके बाद हमारी जो दो फ्लिक निकली हुई हैं इसको हम पार्टीशन कर लेंगे इस तरह से और इसको कर लेंगे हम कन्वर्ट। इस तरह से हम बना लेंगे इसके कर्ल्स। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे कर्ल्स बनते हैं। तो आपके ऊपर है
कि आप कर्ल्स बनाएं या इसको ऐसे ही छोड़ दें। तो फ्रेंड्स, हम रेडी हैं, बट फाइनल लुक देखने के लिए चलते हैं फाइनल लुक की तरफ।